हेलो स्टूडेंट, क्या हालचाल? I hope आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। ठीक है, आपका स्वागत है Human Health and Disease के लेक्चर नंबर एट में। ठीक, आज पार्ट वन कंप्लीट हो जाएगा। Part one common disease in human. ठीक, इसके बाद से हमारा इसके आगे जो भी लेक्चर होगा वो इम्यूनिटी पे बेस्ड होगा। आज हम लोग fungal disease का कवर करने वाले हैं। ठीक है, इसके पहले हम क्या क्या कवर कर चुके हैं सुनिए। जैसे हेलमिंथ से रिलेटेड डिजीज, हेलमिंथ हो गया, अमीबियासिस वगैरह हो गया जो कि प्रोटोजोअन डिजीज़ है, मलेरिया हो गया जो कि प्रोटोजोअन डिजीज है। इसी तरीके से और आगे हम कॉमन कोल्ड जो कि एक वायरल डिजीज़ है, इसके बारे में बात हो गई थी। और आगे चलें बैक्टीरियल डिजीज़ में जैसे निमोनिया, टाइफॉइड, ये सारी बातें हो गई थी। तो आज हम लोग किसके बारे में बात करने वाले हैं? आज हम लोग बात करने वाले हैं fungal disease के बारे में, फंजाई के वजह से या फिर फंगस के वजह से होने वाले डिजीज़ के बारे में। ठीक है, अगर आप लोग पहले का लेक्चर नहीं देख रखे हैं तो उसको विजिट कर लीजिए, देख लीजिए। ठीक है, तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। fungal disease यानी फंजाई की वजह से होने वाला डिजीज। ठीक, अब इसमें एक ही डिजीज़ पढ़ना है, एनसीईआरटी में एक ही डिजीज़ दे रखा है, ringworm के बारे में। वैसे भी fungal disease जो होते हैं दाद, खाज, खुजली के ही एग्जाम्पल होते हैं। ठीक, तो यहाँ पे fungal disease में क्या पढ़ना है? ringworm के बारे में पढ़ना है। ringworm कैसे होता है? ये बहुत सारे फंजाई की वजह से होता है, यानी ग्रुप ऑफ फंजाई की वजह से ये हो सकता है। ग्रुप ऑफ फंजाई में वो फंजाई का जेनरा, जैसे स्पीसीज और जेनरा होता है ना, ये एक तरीके का ग्रुप होता है, जेनरा को हम ग्रुप कहते हैं। ठीक, तो ये ग्रुप, इसके लिए एक ट्रिक बनाई गई है, एक टीम। ये ग्रुप मतलब ये एक टीम है, ये पूरी की पूरी टीम ringworm को कॉज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ठीक है, जैसे पहला है ट्राइकोफाइटॉन, दूसरा इपिडर्मोफाइटॉन, तीसरा Microsporum. T for Trichophyton, E for Epidermophyton, M for Microsporum. इस तरीके से ये टीम एक ट्रिक है, ये पूरा का पूरा जेनरा है, ये नीट वगैरह में पूछा गया है। बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से ये ध्यान रखना है कि फंजाई की वजह से ringworm होता है, इसमें बहुत सारे जेनरा की वजह से ये डिजीज होता है। ठीक, ये एक तरीके से मोस्ट कॉमन इन्फेक्शियस डिजीज है ह्यूमंस में। आप देखे होंगे किसी न किसी को कभी ना कभी नेल्स के बीच में, उंगलियों के बीच में, या फिर गर्दन के आसपास, या बॉडी के किसी अदर पार्ट में खुजली जैसा कोई ईचिंग जैसा कोई ना कोई पोर्शन कभी ना कभी हुआ रहता है, तो वही तो है fungal disease, उसी को तो ringworm वगैरह कहते हैं, ठीक है। इसके सिम्टम्स, इसके लक्षण क्या है, कैसे इसको पहचाना जाता है? जैसे स्किन हो गई, नेल्स हो गए, स्कैल्प, स्कैल्प समझते हैं, जैसे हमारी सर, जो सिर हमारा है, सिर पे जहाँ से बाल उगे होते हैं, जो ये बिल्कुल हमारा सिर होता है, ये स्कैल्प का पोर्शन होता है, ठीक है। वेरियस पार्ट ऑफ बॉडी, और बहुत अलग अलग जो हमारी बॉडी के पार्ट हैं वहाँ पे भी ये डिजीज़ हो सकता है, यानी दांत जैसा या ringworm जैसा कुछ हो सकता है। और ये दिखता कैसा, अपीयरेंस कैसा होता है इसका? ड्राई, बिल्कुल सूखा सूखा सा लगता है, नहीं लगता है कि वहाँ पे जैसे लगता है कि वहाँ पे ऑयल वगैरह जब आप ऐसे करते हैं कि हाथ पैर में कहीं पे खुजली वगैरह हो रही है तो बिल्कुल सूखा सूखा सा ड्राइनेस जैसा फील होता है। जब ऑयल वगैरह उस पर लगा देते हैं तो बिल्कुल चिकना और स्मूथ हो जाता है वो पार्ट, ठीक। स्केली लेसन्स, इसका मतलब होता है कि बिल्कुल घाव बन जाता है, पपड़ी बन बन के घाव निकलना, जैसे पपड़ी बन बन के घाव निकलना, ये होता है स्केली लेसन्स, ठीक। नहीं होता है कि जहाँ पे दांत खाज खुजली होती है वहाँ पे बिल्कुल पपड़ियाँ बन बन के छूट रही होती हैं, तो वो होता है स्केली लेसन, ठीक है। The lesions are accompanied by the intense itching, intense एकदम जोरदार ईचिंग, मन करता है कितना खुजलाएं, उसमें मज़ा भी आने आता है, तो जो खुजली हो जाती है उसको खुजलाने में मज़ा भी आता है, वही बोल रहे हैं इंटेंस ईचिंग, इतना ज़्यादा कि आप खुद को रोक ना पाएँ, अरे किस चीज़ से, खुजलाने से, जब ringworm हो जाए तो, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इस पे देखिए बहुत सारा क्वेश्चन पूछा जाता है कि फेवरेबल कंडीशन क्या है किसी फंजाई को ग्रो करने के लिए, तो थोड़ी गर्म जगह होनी चाहिए और नमी वाली जगह होनी चाहिए, वार्म एंड ह्यूमिड प्लेस होना चाहिए, वो फंजाई के लिए सबसे बेहतर जगह होती है। कई बार आप जब स्कूल में टिफिन वगैरह में खाना भर के लेके जाते हैं तो जो फंजाई होता है रोटी वगैरह में या ब्रेड वगैरह में फंजाई वाइट वाइट से देखते होंगे आप, कुछ ऐसे लगता है कि जिसको कई बार लोग दहिया लग जाना बोल देते हैं, वो एक एक्चुअल में फंगल का ग्रोथ होता है। तो जब आप टिफिन खोलते हैं तो देखते हैं हल्का हल्का सा गर्म सा रहता है, रोटी दो दिन पुरानी हो गई है, लेकिन उसी में उमस की वजह से या फिर उसमें जो भी टेम्परेचर था वो बिल्कुल उसमें पैक हो गया था, तो इसकी वजह से एनर्जी सारी बाहर नहीं निकल पाई। तो वो थोड़ा गर्म जगह होता है और रोटी वगैरह में थोड़ा थोड़ा वाटर का अमाउंट प्रेजेंट होता है, नमी प्रेजेंट होती है, तो इस वजह से वहाँ पे बहुत आसानी से फंजाई ग्रो कर जाते हैं, ठीक है। इट इज स्प्रेड थ्रू, ये कैसे फैलता है? सॉइल से। इसमें सॉइल में बहुत सारे फंजाई वगैरह प्रेजेंट होते हैं, उसके थ्रू आपकी बॉडी में, या फिर किसी को पहले से दाद खाज खुजली हो रखी है और उसकी यूज की हुई वस्तुओं को आप यूज कर लेते हैं तो उससे भी ये हो जाता है। फ्रॉम सॉइल से, देखिए सॉइल से फैलता है। बाय यूजिंग थिंग्स, ये कौन कौन सी थिंग्स हैं?
जैसे टॉवेल, किसी को खुजली वगैरह है, उसी, उसी का टॉवेल आप भी यूज कर रहे हैं तो आप में भी स्किन में ईचिंग होने के चांसेस ज़्यादा है, खुजली होने के चांसेस ज़्यादा है, ringworm बनने के चांस ज़्यादा है। उनके क्लॉथ यूज कर रहे हैं, कॉम्ब, कंघी, क्योंकि स्कैल्प में जब कई बार हो जाता है ना, जिसको हम डैंड्रफ वगैरह कहते हैं, बहुत ज़्यादा एक्सेस डैंड्रफ होता है, वो भी फंगल ग्रोथ की वजह से ही होता है। फंगल ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो जाता है स्कैल्प वाले एरिया पे, सिर वाले एरिया पे, तो उसको हम कहते हैं कि ringworm या फिर फंगस ग्रो कर रहे हैं, ठीक है। तो कॉम्ब वगैरह से, तो वो कॉम्ब जब यूज कर रहे हैं स्कैल्प में लग रहा है, फिर वही कॉम्ब कोई और यूज कर रहा है, तो फंजाई एक जगह से दूसरी जगह ग्रो करने लगते हैं। एनसीईआरटी में एक फीवर, फिगर भी दे रखा है, देखिए ये जो पोर्शन है यहाँ पे ये दिखाया गया है कि यहाँ पे ये ringworm बन गया है, अफेक्टेड एरिया ऑफ स्किन, ये दिखाया जा रहा है कि किस पोर्शन में हुआ है ये डिजीज ringworm. यहाँ पे देखिए खुजली जैसा कुछ होते रहता है और स्कैल्प लेसन भी होते रहता है, मतलब थोड़ी पपली पपड़ी बन बन के वो छोड़ते रहता है, ठीक है, और इंटेंस ईचिंग होती है। ये इसके बिल्कुल कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर थे। चलिए एक मिनट में रिवाइज कर लेते हैं। Fungal disease क्या था? ये ringworm इसका एक एग्जाम्पल है। इसमें फंजाई के बहुत सारे स्पीसीज या बहुत सारे जेनरा इन्वॉल्व होते हैं, जैसे ट्राइको ट्राइकोफाइटॉन, एपिडर्मोफाइटॉन, माइकोस्पोरम, ये तीन हो गए, ये जेनरा हैं, इसमें बहुत सारे स्पीसीज प्रेजेंट होंगे, ठीक। Most common infectious disease in human, ये बहुत ज़्यादा कॉमन इन्फेक्शियस डिजीज में, इन्फेक्शियस डिजीज समझते हैं, one person to another person जो डिजीज स्प्रेड हो वो इन्फेक्शियस डिजीज का पार्ट होता है। हम लोग आगे पढ़ रखे हैं अगर आपको याद हो तो, ठीक है। इसके सिम्टम्स के बारे में बात हो गई। और फंजाई ग्रो कहाँ करते हैं? वार्म्स एंड ह्यूमिड प्लेसेस पे, ठीक है। ये स्प्रेड कैसे होते हैं, और ये एक एनसीईआरटी का डायग्राम दे रखा है, ठीक है। इतना तसल्ली से यहाँ तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही पढ़ते रहिए और अपने हेल्थ का ध्यान रखिए। मिलते हैं ऐसे ही कहने किसी नए वीडियो के साथ में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए और पढ़ाई करते रहिए। Thank you.